Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ Ganesh Chaturthi makeup look. I know थोड़ा लेट है but it's okay, but makeup काफ़ी सिंपल मैंने किया है, बहुत ड्रामेटिक आई मेकअप नहीं किया है। तो स्टार्ट करते हैं, let's get started. तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने यूज़ किया है टोनर, ये स्विस ब्यूटी का टोनर है। और उसको यूज़ करने के बाद यहाँ पर मैंने मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है क्लिनिक का। ये मैंने मिनिएचर यूज़ किया है। मैंने जब स्किन केयर ऑर्डर किया था उसमें ये मेरे उसमें दो मेरे पास आए थे, ये क्लिनिक के सैम्पल्स फ्री आए थे। तो उसका काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर देता है। मुझे सेटाफिल ज़्यादा पसंद है मॉइस्चराइज़र में, अगर मैं मेकअप से पहले अप्लाई करती हूँ, और क्लिनिक इतना मुझे अच्छा नहीं लगा। उसके बाद मतलब नॉर्मली आप नॉर्मल डेज़ में लगा सकते हैं, बट मेकअप से पहले सेटाफिल बहुत बढ़िया है। इसके बाद यहाँ पर मैंने स्विस ब्यूटी की पैलेट यूज़ की है। प्राइमर के बाद ये कंसीलर पैलेट है। तो यहाँ पर मैंने डार्क शेड और एक येलो शेड को मिला के अपने जो भी डार्क और पिगमेंटेड एरियाज़ हैं वहाँ पर मैंने लगाया है, और इसको ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं ब्लेंड कर रही हूँ। वो मैंने इसलिए लगाया क्योंकि मेरे पिगमेंटेड एरियाज़ हैं माउथ के अराउंड और थोड़े बहुत डार्क सर्कल्स हैं, उसको कवर करने के लिए। अगर मैं ये यूज़ नहीं करती तो डायरेक्ट फाउंडेशन या कंसीलर लगाती तो थोड़ा थोड़ा ग्रे लगता है, तो मुझे वो पसंद नहीं है। तो इसलिए मैं कंसील करती हूँ सबसे पहले अपने अंडर आई, मतलब करेक्शन करती हूँ, फिर उसके बाद अप्लाई करती हूँ कंसीलर। यहाँ पर मैंने स्विस ब्यूटी का कंसीलर यूज़ किया है। ये मेरा टॉप वन पे कंसीलर है। मेरे पास एलेगल भी है, बट ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। ये बहुत ही बढ़िया, मतलब इसका फार्मूला काफ़ी बढ़िया है। तो यहाँ पर मैंने जहाँ जहाँ कंसील किया था और करेक्शन किया था वहाँ वहाँ मैंने अप्लाई किया है, और थोड़ा सा मैंने फोरहेड पे, नोज़ पे और चिन पे अप्लाई किया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने सेट करने के लिए छोड़ दिया है एक दो मिनट के लिए। यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ बेनिफिट का टिंट। ये काफ़ी बढ़िया है और लॉन्ग लास्टिंग है, इसलिए मैं अप्लाई कर रही हूँ। अगर आप मेकअप कर रहे हैं ना डे का या फिर नाइट का, तो आपको एक लिक्विड ब्लश ज़रूर होता है लगाना, ताकि आपका फेड फेड ना हो पूरे टाइम। और ये ब्लश ऐसा, मतलब मेकअप में ऐसी चीज़ है जो फेड होती चली जाती है, गायब हो जाती है। तो इसको लॉन्ग लास्टिंग करने के लिए और ये फेड ना होए तो लिक्विड लगाना ज़रूरी है। उसके बाद यहाँ पर कॉन्टोरिंग कर रही हूँ मैं। ब्लश अप्लाई करने के बाद नोज़ को और चीक्स को कॉन्टोर किया है थोड़ा बहुत क्रीम से, ता, ताकि ना थोड़ी डेफिनेशन आ जाए। और फेस फाउंडेशन या फिर कंसील करने के बाद फ्लैट लगने लगता है, उसके फीचर्स हाइड हो जाते हैं ना कंसीलर करने के बाद, इसलिए बस थोड़ा सा कट देने के लिए मैंने फिंगर से ही अप्लाई किया है। और यहाँ पर अपनी जॉ लाइन पे अप्लाई किया है थोड़ा थोड़ा, और ब्यूटी ब्लेंडर से मैं यहाँ पर मैं ब्लेंड कर रही हूँ। आपको आपको वो अच्छे से ब्लेंड करना है ताकि मतलब वो ना रह जाए, इसका ब्राउन ब्राउन कॉन्टोरिंग का ना रह जाए, क्योंकि बहुत ही डार्क लगता है फिर ये पाउडर का अप्लाई करने के बाद। तो अच्छे से वो ब्लेंड करना है। यहाँ पर मैं लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का, ये मेरा फेवरेट है, इसलिए मैं यही यूज़ करती हूँ अपने मेकअप में। उसके बाद यहाँ पर मैंने मार्स की ब्लश पैलेट ली है। अगर आप मेरी मेकअप वीडियोस देखते हो ना तो आपको पता है कि ये मुझे कितनी पसंद है और इसमें सारे शेड्स हैं। तो मैंने दो शेड को मिला के सेट कर लिया, इसको ऊपर लगा लिया है क्रीम के ऊपर। देन उसके बाद यहाँ पर मैं हाइलाइटर लिया मैंने दोनों शेड को मिक्स करके और मैं ये ब्लश के ऊपर ही अप्लाई करूँगी। और आप देख सकते हैं कितना ग्लोई लगता है। आज मैंने ब्लश के ऊपर नहीं, मतलब थोड़ा सा ऊपर नहीं लगाया है, मैंने सीधा पूरा ब्लश के ऊपर ही कवर कर लिया है ताकि ना मेकअप थोड़ा सा ग्लोई लगे। उसको अगर आप सेट कर लेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया लुक आता है और काफ़ी ग्लोई मेकअप ये टर्न आउट होता है। तो उसके बाद यहाँ पर मैंने पाउडर से भी अपने छोटे ब्रश को लेके और नोज़ को कॉन्टोरिंग किया है। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा थोड़ा ना आई लिड्स पे कंसील किया है ताकि जो ग्रे ग्रे लग रही है वो हाइड हो जाए। और यहाँ पर बस मैंने एक पिंक शेड लिया है और पूरे आईलिड्स पे अप्लाई कर लिया है, दैट्स इट. और ये काफ़ी बढ़िया लगता है उसको अप्लाई करने के बाद। अगर आप कोल आइज़ करते हैं, इसकी जगह अगर आपको पिंक नहीं पसंद है, आप कोई भी कॉन्टोरिंग कलर लेके, मतलब ब्राउन्ज़र लेके आप उसको अपने आईलिड्स पे लगा सकते हैं। देन आईलाइनर लगा लो या फिर काजल लगा लो। यहाँ पर मैं काजल लगा रही हूँ। ये इसका नाम मिट गया है, मुझे याद नहीं है कौन सा है, बट हाँ काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग ये काजल है। उसके बाद यहाँ पर मैंने वाटर लाइन को भी टाइट लाइन कर लिया है। और यहाँ पर मैं एक ब्राउन्ज़र शेड को लेके इसको बस हल्का हल्का सा फ्लफ़ी ब्रश से स्मज कर लूँगी, दैट्स इट. और ये मेरा मेकअप, आई मेकअप कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर मैंने मस्कारा यूज़ किया है, मार्स का ही मैं यूज़ करती हूँ क्योंकि ये अफोर्डेबल भी है और ये वर्क ऐसा करता है जैसे हाई एंड है, तो ये मुझे काफ़ी पसंद है। उसके बाद मेरा आई मेकअप कंप्लीट हो रहा है आई लैशेज़ लगा के। मैंने बहुत ही लाइट आई लैशेज़ लगाई हैं ताकि बिल्कुल नेचुरल लगे, बहुत ही मतलब स्लट फ्लफ़ी और बहुत ही ड्रामेटिक नहीं लगाई है। मुझे बहुत ही लाइट पसंद है अपने ऊपर, इसमें इसलिए मैं लाइट ही लगाती हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैंने मालियों की पैलेट ली है, ब्राउन कलर लिया है आईब्रोज़ को फिल करने के लिए। आप आई शेडो पैलेट से भी फिल कर सकते हो अगर आपके पास पैलेट है। अगर आईब्रो पेंसिल नहीं है तो आप कोई भी ब्राउन शेड ले आई शेडो पैलेट से और उसको फिल कर लें अपनी आईब्रोज़ को। तो यहाँ पर जस्ट मैंने लाइन किया, उसके बाद उसको फिल कर लिया है। यहाँ पर मेरे पास बहुत सारे लिप लाइनर्स हैं। मैंने सोचा कि आज थोड़ा ना आ, कुछ अलग सा करते हैं। तो उसके बाद मैंने सबको ले लिया और आँखें बंद करके चूज़ कर लिया, जो भी लिप लाइनर आएगा उससे मैं लिप लाइन कर लूँगी। तो यहाँ पर मेरे पास आया पिंक कलर का, बट मुझे पता था कि मुझे थोड़ा सा सटल मेरा आई मेकअप है तो मुझे अपने लिप्स डार्क रखने हैं। तो यहाँ पर कोई नहीं, जो भी आया अच्छे से लिप्स कॉन्टोर हो गए थे मेरे, मतलब लाइन हो गए थे लिप्स। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ फेसेस कनाडा की लिपस्टिक और इसका शेड इतना बढ़िया है, मतलब बहुत बढ़िया है इसका शेड, मैं बता नहीं सकती। और ये अगर आपकी लाइट स्किन टोन है ना, मतलब लाइट है तो भी बहुत बढ़िया जाएगा, अगर आपके डार्क स्किन टोन है तो भी बहुत बढ़िया जाएगा, मतलब ये दोनों स्किन टोन पे सूट करेगा, बहुत बढ़िया लिप शेड है। तो यहाँ पर मेका मेरा मेकअप कंप्लीट होता है। तो आप बताइए आपको कैसा लगा ये मेरा Ganesh Chaturthi makeup look, और अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.